Consequences of thrombosis देख रहे थे कि सुपरफिशियल वीनस थ्रोम्बॉय जो है सेफनस वेन्स में अगर बन जाए तो it is one of the consequence of your thrombosis, ठीक है, कि सेफनस वेन में सुपरफिशियल वीनस थ्रोम्बॉयज बन रहे हैं like varicose veins, oedema, pain, infection वगैरह, ये सारी जो है आपको नज़र आएंगी इन सेफनस वेन्स। अगर सुपरफिशियल वीनस थ्रोम्बॉय जो है वो बन जाता है तो उसकी वजह से वेरिकोज वेन होगा, एडीमा होगा, पेन और इन्फेक्शन होगा, ठीक है। फिर अगर आपके डीप वेन्स में थ्रोम्बोसिस हो जाए तो उसकी वजह से इमोबिलाइजेशन हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास रैपिड ऑफसेट हो सकता है बाई कोलैटरल चैनल्स या फिर embolization होती है टू the lungs, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास थ्रोम्बोसिस ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस में, कॉन्सिक्वेंस ऑफ थ्रोम्बोसिस में आर्टीरियल या कार्डियक थ्रोम्बोसिस भी हो सकता है, that is basically predisposed by atherosclerosis या फिर एम्बोलाइज कर जाता है to brain, kidney and spleen, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास थ्रोम्बोसिस की कॉन्सिक्वेंसेस में कार्डियक थ्रोम्बोसिस है जो कि रूमेटिक हार्ट डिजीज़ की वजह से हो सकता है, जिसमें इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस हो जाता है, ठीक है। So these all were the clinical consequences of thrombosis. अब हम देखते हैं embolism. Embolism क्या है? अगर हमारे पास आपके ब्लड वेसल में, ठीक है, ब्लड वेसल है, उसमें किसी भी सॉलिड, लिक्विड या गैसियस मटेरियल की वजह से इंट्रावेस्कुलर ब्लॉक हो जाए, ठीक है, किसी भी सॉलिड, लिक्विड या गैसियस मटेरियल की वजह से अगर आपके पास इंट्रावेस्कुलर ब्लॉक हो जाए तो उससे हम कहेंगे कि this is the embolism, ठीक है, ये embolism की कंडीशन है। अब हमारे पास ये जो सॉलिड, लिक्विड या गैसियस मटेरियल है ये ब्लड से कहीं और किसी और ओरिजिन, यानी जो इसका ओरिजिन होगा, for example this is your blood vessel, ठीक है, तो यहाँ से ये embolism बना, ये ब्लड से, ब्लड फ्लो के साथ साथ कहीं और भी ट्रेवल कर सकता है, ठीक है। Embolus की ये प्रॉपर्टी होती है। थ्रोम्बस जो होता है जहाँ बनता है वहीं रहता है, ठीक है। Embolism can move anywhere along the blood stream, ठीक है, away from its site of origin. और बेसिकली होता क्या है, it is any solid, liquid और गैसियस मटीरियल, सॉलिड, लिक्विड या गैसियस मटीरियल जो कि ब्लड की इंट्रावेस्कुलर ब्लॉकेज करवा रहा है। अब सोर्सेज क्या है एम्बोलाई के, तो हमारे पास ग्रेटर देन नाइन्टी परसेंट जो एम्बोलाइज हैं वो थ्रोम्बो एम्बोलाइज हैं, ठीक है, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा थ्रोम्बो एम्बोलाइज हैं, यानी उसकी थ्रोम्बो एम्बोलेटिक सोर्स है, ठीक है, एम्बोलाइज की थ्रोम्बस से ओरिजिनेट करते हैं। कुछ जो हैं वो फैट से ओरिजिनेट करते हैं, इनको हम फैट एम्बोलाई कहते हैं। कुछ गैस से, उनको गैस एम्बोलाई। कुछ एमनियोटिक फ्लूइड से ओरिजिनेट करते हैं, उनको एमनियोटिक फ्लूइड एम्बोलाई कह दिया, ठीक है। कुछ ट्यूमर के फ्रेगमेंट से ओरिजिनेट करते हैं और कुछ फॉरेन बॉडीज से ओरिजिनेट करते हैं, ठीक है।
अब हमारे पास टाइप्स हैं कुछ एम्बोलाई की। पल्मोनरी थ्रोम्बो embolism हो सकता है, सिस्टमिक थ्रोम्बो embolism हो सकता है, air embolism, amniotic fluid embolism और गैस embolism. इंडिविजुअली हम सबको देखते हैं। पल्मोनरी थ्रोम्बो embolism में हमारे पास क्या होता है कि कहीं से भी किसी भी डिस्टेंट साइड से 90 परसेंट केसेस में ये होता है कि लोअर लिम्ब से, जो कि स्पेशली डीप वीनस थ्रोम्बोसिस के पेशेंट्स होते हैं, उनके लोअर लिम्ब से हमारे पास थ्रोम्बस जो है वो डिसलॉज करेगा और वो क्या करेगा कि वो क्लॉट या क्लॉट्स हो सकते हैं वो आके आपकी पल्मोनरी वेस्कुलेचर में इम्पैक्ट कर जाए, उसकी वजह से पल्मोनरी थ्रोम्बो embolism हो सकता है, ठीक है। ये जो क्लॉट्स होंगे ये पार्शली या फुली पल्मोनरी वेसल्स को ऑक्लूड कर देते हैं, ठीक है। सो ये था पल्मोनरी थ्रोम्बो embolism. अब इस पल्मोनरी थ्रोम्बो embolism में क्या इफ़ेक्ट्स आपको नज़र आएंगे? मोस्टली जो है ये एम्बोलाई, इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो साइलेंट होते हैं, आपको नहीं पता चलता। Sixty to eighty percent cases में they are clinically silent, ठीक है। लेकिन सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा जो पल्मोनरी सर्कुलेशन है वो इस पल्मोनरी थ्रोम्बो एम्बोलाई की वजह से ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती है, आपकी पल्मोनरी सर्कुलेशन इसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती है, ठीक है। सडन डेथ हो सकती है, राइट हार्ट फेलियर हो सकता है जिसको आप कॉर पल्मोनेल कहते हैं, ठीक है। अब हमारे पास जो आपके पल्मोनरी थ्रोम्बो एम्बोलाइज है ना वो डिफरेंट टाइप्स की हो सकती हैं। लाइक किस तरह से कि अगर सैडल एम्बोलाई का केस है तो वो आपको नज़र आएगा पल्मोनरी आर्टरी की बाइफर्केशन पे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके पास मीडियम साइज्ड आर्टरीज़ में एम्बोलाई जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है तो उसकी वजह से पल्मोनरी हेमरेज हो सकता है, ठीक है। अगर आपके पास स्मॉल एंड आर्टीरियोलर आर्टरीज़ में एम्बोलिक ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है तो उसकी वजह से हमारे पास इन्फार्क्शन हो सकता है, ठीक है। इसी तरह अगर आपके पास रिकरेंट माइनर पल्मोनरी एम्बोलाई है तो वो पल्मोनरी हाइपरटेंशन कॉज कर सकता है, ठीक है। सो ये आपको पता होना चाहिए, ये इफेक्ट्स थे पल्मोनरी एम्बोलाई के। अब हम देखते हैं सिस्टमिक या थ्रोम्बो embolism. सिस्टमिक या थ्रोम्बो embolism में ये होता है कि आपका जो एम्बोलाई है वो ट्रेवल करता है with in the arterial circulation, ठीक है। ये मुख्तलिफ सोर्सेज से अराइज कर सकते हैं, लाइक इसकी पैराडॉक्सिकल ओरिजिन भी हो सकती है और इंट्राकार्डियक म्यूरल ओरिजिन भी हो सकती है। पैराडॉक्सिकल एम्बोलाइज वो होते हैं जो कि आपके राइट साइड ऑफ हार्ट से लेफ़्ट साइड ऑफ हार्ट की तरफ जो है वो पास करेंगे through intra through interventricular defect, या फिर वो एंटर कर जाते हैं, हाँ जी, राइट साइड ऑफ हार्ट से लेफ़्ट साइड ऑफ हार्ट की तरफ जाएंगे थ्रू इंटरवेंट्रिकुलर डिफेक्ट और इस तरह से ये सिस्टमिक सर्कुलेशन में एंटर कर जाते हैं। ऐसे एम्बोलाई को पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई कहते हैं। मेनली मैंने आपको बताया जो सिस्टमिक थ्रोम्बो एम्बोलाइज हैं वो आपके आर्टीरियल सर्कुलेशन में जो है वो ट्रेवल कर रही होती हैं। इसकी दो ओरिजिन होते हैं, पैराडॉक्सिकल और इंट्राकार्डियक म्यूरल। पैराडॉक्सिकल जो है ये आपकी राइट साइड ऑफ हार्ट से लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट की तरफ जो है वो पास करेंगे थ्रू इंटरवेंट्रिकुलर डिफेक्ट और फाइनली सिस्टमिक सर्कुलेशन में एंटर कर जाएंगे। जो आपके इंट्राकार्डियक म्यूरल थ्रोम्बोय हैं ये एट्टी परसेंट केसेस में आपको नज़र आएंगे।
इंट्राकार्डियक म्यूरल थ्रोम्बोई जो है ये मेजर साइट्स होती हैं आर्टीरियोलर embolization की, ठीक है। और लोअर एक्सट्रीमिटीज़ में आपको 75% ऑफ इंट्राकार्डियक म्यूरल थ्रोम्बोई नज़र आएंगे और ब्रेन में आपको 10% जो है वो इंट्राकार्डियक म्यूरल थ्रोम्बोई नज़र आएंगे। फैट embolism इसके बाद हम देखते हैं तो बेसिकली इसमें ये होता है कि फैट ग्लोब्यूल्स जो है ना, माइक्रोस्कोपिक फैट ग्लोब्यूल्स, वो लॉन्ग बोन्स के फ्रैक्चर के बाद या फिर सॉफ्ट टिश्यू में अगर कोई ट्रॉमा हो गया, सिवियर बर्न्स की केसेस में ये वाली embolism जो है वो आपको नज़र आएगी। इसमें आपको इंजरी के 1 से 3 डेज़ के बाद जो है ये फैट embolism बनता हुआ नज़र आता है, ठीक है। और मोस्टली अगर फ्रैक्चर ऑफ लॉन्ग बोन्स हुआ है या कोई सॉफ्ट टिश्यू ट्रॉमा है या सिवियर बर्न्स के केसेस में आपको 1 से 3 दिन के बाद जो है फैट embolism बनता हुआ दिखाई देगा। ये जो फैट embolism है ये लॉज करेगा इन लंग्स, ब्रेन, किडनी और बाकी ऑर्गन्स में भी, ठीक है। अब फैट embolism जो है इसका एक सिंड्रोम होता है फैट embolization सिंड्रोम। ये सडन ऑनसेट होता है इस सिंड्रोम का। इसमें होता है कि टेकिपनिया होता है, डिस्पनिया और टेकिकार्डिया हो सकता है। इसके अलावा कुछ न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स आपको नज़र आएंगे, लाइक इरिटेबिलिटी हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा अल्टीमेटली कॉमा हो सकता है। इसके अलावा कुछ डिफ्यूज टिकियल रैशेज आपको नज़र आएंगे नॉन डिपेंडेंट एरियाज़, ठीक है। अब ये जो फैट embolization सिंड्रोम है ये दो वजहों से हो सकता है, या तो कोई मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन है या फिर कोई बायोकेमिकल इंजरी है। अगर मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन होती है तो उसमें क्या होता है कि फैट एम्बोलाई जो है वो आरबीसी और प्लेटलेट्स जो है उनके साथ एग्रीगेट कर जाएगा और आपकी जो पल्मोनरी और सेरेब्रल माइक्रोवेस्कुलेचर है उसको ऑक्लूड कर देगा, ठीक है। लेकिन अगर बायोकेमिकल इंजरी है तो उसमें क्या होगा कि फ्री फैटी एसिड जो है फैट ग्लोब्यूल से रिलीज़ होंगे और वो आपकी जो एंडोथीलियम है उस जो इंजर्ड एंडोथीलियम है, ठीक है, उसको वो वहाँ पे वो इन्फ्लेमेशन करा देंगे। जो एंडोथीलियम इंजर इन, को इंजर करके वहाँ पे इन्फ्लेमेशन कराएंगे। इसके अलावा बायोकेमिकल इंजरी में ये होता है कि प्लेटलेट एग्रीगेशन और ग्रेनुलोसाइट की रिक्रूटमेंट की वजह से फ्री रेडिकल्स, प्रोटीएजेस, इकोसानॉइड्स और फर्दर डैमेज होता है एंडोथीलियम का। ये आपको बायोकेमिकल इंजरी और मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि ये बेसिकली कॉजेज़ हैं आपके फैट embolization सिंड्रोम के। उसके बाद हम एमनियोटिक फ्लूइड embolism देखते हैं तो इसमें हमारे पास ये होता है कि ये एक रेयर ऑब्स्टेट्रिक इमरजेंसी है जिसमें एमनियोटिक फ्लूइड या फीटल सेल्स या फिर हेयर या कोई भी सेलुलर डेब्रिस जो है वो आपके मेटर्नल सर्कुलेशन में एंटर कर जाए, ठीक है, और उसकी वजह से कार्डियो रेस्पिरेटरी कोलैप्स हो जाए। इसमें हमारे पास कॉम्प्लिकेशन नज़र आती हैं लेबर और डिलीवरी के दौरान। इसके अलावा पोस्टपार्टम पीरियड में भी आपको पोस्टपार्टम पीरियड में भी कॉम्प्लिकेशंस नज़र आ सकती हैं। इसकी पैथोफिजियोलॉजी ये होती है कि आपके जो प्लेसेंटल मेम्ब्रेन है वो टीयर कर जाता है और यूट्राइन वेन्स रप्चर कर जाती हैं, ठीक है। एमनियोटिक फ्लूइड और उसके कंटेंट्स इस तरह से फिर मैटरनल सर्कुलेशन में एंटर कर जाएंगे और एमनियोटिक फ्लूइड embolism हो जाएगा, ठीक है। इस एमनियोटिक फ्लूइड embolism के सिम्टम्स ये हैं कि sudden sudden severe dyspnoea, cyanosis, hypotensive shock, इसके अलावा सीजर्स, कॉमा, पल्मोनरी एडीमा, ठीक है, और अल्टीमेटली आपके पास डीआईसी हो जाता है, ठीक है, डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोएगुलेशन हो जाती है, ठीक है। यानी क्या होता है सिम्टम्स में कि डिस्निया, साइनोसिस और हाइपोटेंसिव शॉक से सीजर्स और कॉमा होंगे, जिसकी वजह से पल्मोनरी पल्मोनरी एडीमा और डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोएगुलेशन हो सकती है, ठीक है, डीआईसी हो सकता है। फिर है हमारे पास गैस embolism. इसमें हमारे पास क्या होता है कि गैस बबल्स जो हैं ये सर्कुलेशन में आपको नज़र आएंगे और इससे ये होगा कि आपकी जो वेस्कुलर फ्लो है वो ऑब्स्ट्रक्ट होगी और ये आपको इन्फार्क्शन जो है कॉज करता हुआ दिखाई देता है। अब क्योंकि ऑब्स्ट्रक्ट ऑब्स्ट्रक्ट ऑब्स्टेट्रिक प्रोसीजर्स या फिर चेस्ट वॉल इंजरी में आपको आपको ये नज़र आएगा कि ये इन दो प्रोसीजर्स, ऑब्स्टेट्रिक प्रोसीजर्स और चेस्ट वॉल इंजरी की वजह से हमारे पास गैस embolism होता है, ठीक है। सो ये आपको पता होना चाहिए। अब हमारे पास hundred C C of air जो है उसकी एक्सेस चाहिए होती है to produce this gas embolism effects, ठीक है। Hundred C C of excess of hundred C C of air जो है हमें चाहिए होती है to produce the clinical effects of gas embolism. अब हमारे पास डिकम्प्रेशन सिकनेस क्या है या बेंड्स या केशन डिजीज़ क्या होती है, ठीक है। अगर हमारे पास सडन एटमॉस्फेरिक प्रेशर में चेंज आए, ठीक है, तो उसमें मोस्टली ये जो सडन चेंजेस आपको नज़र आते हैं ना एटमॉस्फेरिक प्रेशर में, ये आपको डाइवर्स में या तो नज़र आएंगे या फिर अनप्रेशराइज्ड एयरप्लेन्स में आपको नज़र आएंगे। अब हम इसको इस तरह से समझते हैं कि अगर हाई प्रेशर पे एयर को ब्रीथ किया जाता है, लाइक जैसे डीप सी डाइवर्स जो है अगर ब्रीथ कर लें हाई प्रेशर पे एयर को, ठीक है, वो ब्रीथ इन कर लें, तो उससे क्या होगा कि इंक्रीज्ड अमाउंट ऑफ गैस जो है उनके ब्लड और टिश्यूज़ में डिज़ोल्व कर जाएगी, ठीक है, और पर्टिकुलरली नाइट्रोजन गैस जो है वो डिज़ोल्व करती है उनके ब्लड और टिश्यूज़ में, ठीक है। और ये वाले पेशेंट्स जब असेंड करते हैं, ठीक है, तो क्या होता है कि डीप्रेशराइज बहुत जल्दी हो जाती है उनकी बॉडी में, यानी उनका प्रेशर काफ़ी जल्दी डीप्रेशराइज हो जाता है। जो पहले हाई प्रेशर था वो डीप्रेशराइज हो जाएगा, नाइट्रोजन एक्सपैंड करेगी उनकी टिश्यूज़ और बबल्स में, उनके टिश्यूज़ में, और जो आपके ब्लड हैं उसमें आपको इस नाइट्रोजन गैस के बबल्स नज़र आएंगे, ठीक है, और इस तरह से गैस एम्बोलाई की फॉर्मेशन होती है। So this is about decompression sickness, ठीक है। फिर हमारे पास सिम्टम्स क्या हैं डिकम्प्रेशन सिकनेस के। इसमें स्किन में आपको नज़र आएंगे रैशेस, इचिंग और स्किन के नीचे आपको बबल्स नज़र आएंगे, ठीक है। इसके अलावा लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन जो है वो लोकलाइज स्वेलिंग कॉज करती है। जो आपका मस्कुलोस्केलेटल स्केलेटल सिम्टम्स हैं उसमें आपके पास जॉइंट पेन जो है वो वर्सन हो जाएगी, ठीक है। जिस तरह आपकी जिस जिस तरह से आपकी बॉडी मूव करेगी उस तरह से आपके जॉइंट पेन और ज़्यादा जो है सिवियर होती जाएगी। और इसमें मोस्टली आपको एल्बोज़ और शोल्डर्स जो है उधर जॉइंट पेन आपको ज़्यादा फील होती है। नर्वस सिस्टम में यह होता है कि पैरालाइज कर जाता है, सेंसरी डिस्टर्बेंसेस नज़र आते हैं, ब्लैडर प्रॉब्लम्स होते हैं। पल्मोनरी सिम्टम्स में ये होगा कि चेस्ट पेन होगी, कफ, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाएगी, ठीक है। अब ये जो सिम्टम्स हैं ये विद इन वन आवर अपेयर होना शुरू हो जाते हैं। जैसे जैसे सर्फिंग सर्फेसिंग पे वो आ रहा होता है सी डाइवर, तो विद इन वन आवर ये सिम्टम्स अपेयर होना शुरू हो जाते हैं, मगर ये डिले भी हो सकते हैं अप टू सिक्स आवर्स, ठीक है। अब हमारे पास कुछ स्पेसिफिक फीचर्स होते हैं डिकम्प्रेशन सिकनेस के। एक होता है बेंड्स, दूसरा है चॉक्स और तीसरा है केशन डिजीज़। बेंड्स में क्या होता है कि अर्ली सिम्टम्स हैं पेनलेस बबल्स ऑफ गैस जो है आपके जॉइंट्स में आपको नज़र आएंगे, लाइक एल्बोज, नीज़ और शोल्डर्स में, ठीक है। चोक्स जो है इसमें क्या होता है कि कफिंग होगी या चोकिंग होगी ड्यू टू द बबल्स, ठीक है। और ये मोस्टली आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम में नज़र आएगा। और केशन डिजीज़ में ये है कि आपके पास डिकम्प्रेशन सिकनेस की क्रॉनिक फॉर्म होती है, लाइक इस्कीमिक नेक्रोसिस होती है लॉन्ग बोन्स के हेड की, ठीक है। फिर हम ट्रीटमेंट किस तरह से करते हैं डिकम्प्रेशन सिकनेस का कि हम इंडिविजुअल को एक कंप्रेशन चैम्बर में रख देंगे, ठीक है, उस उधर बैरोमेट्रिक प्रेशर को बढ़ा देंगे, ठीक है। गैस बबल्स इस तरह से जो है वो बाहर फोर्स किए जाते हैं, forced out, they are forced out from the body of the patient, ठीक है, इनटू द सोल्यूशन। और इस तरह से जो है स्लो डिकम्प्रेशन की जाती है using the decompression chamber. I hope आपको समझ आ गई है। Thanks for watching.